हेलो दोस्तों स्वागत है आप सभी का आए पर फिर से आपके पने यूटीब चैनल विलेजर्स कॉंसेप्ट में दोस्तों आज का जो सेशन लेके आए हैं इसमें हम लोग एक पर फिर से चैनल पर नए होंगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और फ्रेंड्स इस बुक का हम लोग जो है पॉलेटी सब्जेक्ट से महतपुन टॉपिक को भी कवर किये हैं इससे पहले जो है उसका तीन क्लास लिए हो है पॉलेटी का अगर आप लोगों को उसका वीड रिलेटेड जो MCQ दिया हुआ है उसको तो इस करम में जो सबसे पहला क्वेशन दिया गया है इसमें वह है हरपा सब्जेक्टा का सरवाधिक मानिता प्राप्त काल कौन सा है तो वह है पचीस सब्जेक्टा के समाकालीन नहीं थी किस सब्जेक्टा के समाकालीन नहीं थी तो इसमें ग्रीक की जो सब्जेक्टा है यह जो है सिंदुगाटी सब्जेक्टा की समाकालीन नहीं थी मेसर की सब्यता, चीन की सब्यता, मेसो-पोटामिया की सब्यता यह सभी जो है सिंदो गाटी सब्यता के जो है समाकालिन थी लेकिन ग्रीक की जो सब्यता है यह इसकी समाकालिन नहीं थी तो आप tenants नुमर क्या हो जाएगा, डी हो जाएगा इस question का सही answer उसके बाद सिंदु गाटी की सब्यता कहां तक विश्तृत थी तो सही आंसर इस question का हो जाएगा देखिए पंजाब, राजस्थान, गुजरात, उत्तरप्रदेश, हरियाना, सिंद और बिलूचिस्तान तक जो है सिंदु गाटी की सब्यता विश्तृत थी तो option नमर क्या हो ज जाएगा इसका सही आंसर, उसके बाद है सिंदु गाटी की सब्यता में घोरे की अवसेस कहां मिले है, सिंदु गाटी की सब्यता में घोरे की अवसेस कहां से मिले है, तो यह मिले है सूर्कोटदा से, सूर्कोटदा, option number A हो जाएगा, अगला प्रशन है, सिंदु गाटी अ इस परश्ट को देखते हैं, दिया है इसमें कि निम्नलेकित में से किस पदार्थ का उप्योग हरपा काल की मुहरों यानि की मुद्राओं के निर्मान में मुख्य रूप से किया गया था, किस पदार्थ का उप्योग किया गया था, तो फ्रेंट्स इसमें जो है सिल्खरी का प्रयूग किया गया था, option number A है सही, next question है, हरप्पा सब्यता किसी यूग की थी, हरप्पा सब्यता किसी यूग की थी, तो यहां कांस यूगी न सब्यता थी, option number A इसका सही आंसर है, next question है, सिंदो गाटी सब्यता की लोगों का मुख्य ब्यवसाय क्या था, सिंदो गाटी सब् अगला प्रश्न है हरपआवासी किस वस्तू के उतपादन में सरुपर्थम थे ? तो यह लोग जो है देखे कपास के जो उत्पादर में जो है यह सरव पर्थम थे आपसेन नमर क्या हो जाएगा C इसका बिल्कुल सही है और अगला प्रश्ण है निम्न लेखी तो भी द्वानों में से हरपा सभ्यता का सरव पर्थम खोज करता कौन थे तो वह थे दयाराम साहनी के दोरा ही जो है अहरप्या सभ्यता की खोज करी गई थी तो आपसेन नमर जो D है इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा नेक्स्ट कोश्चन के रहा है कि सिंदू सभ्यता का पत्तन नगर यानि की बंदरगाह कौन सा था तो वह था लोधल जो की गुजरात राज में इस्तित है आपसेन नमर बी इसका सही आंसर है नेक्स्ट कोश्चन में दिया गया है कि पैमानों की खोज ने यह सिद्ध कर दिया है कि सिंदू गाटी की लोग माप और तॉल से परिचित थे या खोज कहां पर हुई यह खोज कहां पर हुई तो यह खोज हुई है लोथल में ओप्सिन नमर डी इसका सही आंसर है नेक्स्ट कुश्चिन है हर अप्पा कालिन समाज कीन वर्गों में विभक्त था? तो यह लोग जो है विद्वान, युद्धा, व्यापारी और स्रमिक के रूप में विभक्त थे तो ओप्सिन नमर बी हो जाएगा सही सिंदु सभ्यता का सरवाधिक उप्युक्त नाम क्या है? सिंदु सभ्यता का सरवाधिक उप्युक्त नाम क्या है? तो इसका जो है सरवाधिक उप्युक्त नाम है हरपा सभ्यता, सिंदू सभ्यता को जो है हरपा सभ्यता भी कहा जाता है, तो option number A में इसका सही आंसर दिया गया है, चलिए अगला प्रश्ण देखते हैं, जो दिया गया है इसमें, कि निम्नलेकित में से कौन सा या कौन सिंदू सभ्यता की लोगों का सही चितरन करता या करते हैं, नीचे दियेगे कुटका प्रियों करके सही कथनों को चूनिये, तो इसका जो सही कथन हो जाएगा, वो option number A हो जाएगा, केवल दो, वे देवियों और देवताओं दोनों की पूजा करते थे, तो option number क्या हो जाए option number D हो जाएगा सही, next question है, हरप्पा सभ्यता के बारे में कौन सी उकती सही है, तो सही answer हो जाएगा, कि उन्होंने पसुपती की सम्मान करना अरम्व किया, option number C हो जाएगा इस question का सही answer, और उसके बाद next question है, हरप्पा की लोगों की समाजिक पधती क्या थी, हरप्पा की लो और next question है, कि सिंद का नखलिस्तान या बाग हरप्पा सभ्यता की किस पुरास्थल को कहा गया, किस पुरास्थल को कहा गया, तो याद रखेगा, यह कहा गया है, मोहन जोद्रो को, किसको कहा गया, friends, मोहन जोद्रो को जो है, सिंद का नखलिस्तान या बाग कहा गया है, तो option भुजाकार याद रखेगा option number जो C है इसका सही answer हो जाएगा next question है सुची 1 को सुची 2 से सुमेलित कीजिए एक तरफ अस्थल दिया हुआ है दोसरे तरफ जो है नदी दिया हुआ है कि वो अस्थल जो है किष्ण नदी के किनारे है तो option number जो A दिया है इसका right answer हो जाएगा next question है हरपा सबहता के अंतरगत हल से जोते गए खेत का साक्ष कहां से मिला है हरपा सबहता के अंतरगत हल से जोते गए खेत का साक्ष कहां से मिला है तो ये मिला है काली बंगा से option number C हो जाएगा ठीक है next है सेंदब सब्यता की इटो का अलंग करन की सास्थान से मिला है तो ये मिला है काली बंगा उपसन नमर जो A दिया गया है तो याद रखेगा मोहन जोद्रो जो है friends या इस्थीत है सिंध में उपसन नमर जो B है इसका सही हो जाएगा सिंदु सब्यता में वरीहत अशनानागार पाया गया है कहां से ये पाया गया है मोहन जोद्रों में जो की option नमर A में दिया गया है इसका सही answer उसके बाद सिंदु सब्यता की मुद्रा में किस देवता के समतुले चितरांकन मिलता है किस देवता का तो राइट आंसर हो जाएगा देखिए आधे सीव आपसन नमर ए हो जाएगा ठीक है फ्रेंट्स नेक्स्ट कुश्चिन निमनलेकित में से कौन सा हरप्पा कालिन अस्थ गुजरात में था तो वह अस्थल हो जाएगा देखिए लोथल जो है यह गुजरात राजी में स्थीत आपसन नमर डी होगा नेक्स्ट है मोहन जोद्रो का अस्थानिय नाम तो इसका अस्थानिय नाम है मिर्तकों का तिल्ला मोहन जोद्रो का अस्थानिय नाम क्या है मिर्त सिंदू गाटी की सभ्यता, option number C होगा, next question है, सेंधा वास्थलों के उत्खनन से प्राप्त मोहरोप अन्यमलेकित में से किस पसू का सरवाधिक उत्किर्न हुआ है, कौल किस पसू का हुआ है, तो ये हुआ है, बैल का, जो की option number C, इसका सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, चलिए, अगला question अब देखते हैं, दिया है इसमें, सिंदू गाटी की सभ्यता जानी जाती है, किस के लिए, सिंदू गाटी की जो सभ्यता हुआ किस के लिए जानी जाती है, तो ये अपने नगर नियोजन के लिए जानी जाती है, option number A हो जाएगा सही, next question है, सिंदू सभ्यता का कौ सा स्थान इनमें से भारत में इस्थीत है तो याद रखेगा यह जो जो अप्षण दिया हुए इस में से लोधल जो है ये भारत में इस्थित है गुजरात रल जिमें आपन無icism rs उप्सिन नमर जो A दिया गया है, इसका सही हो जाएगा, सिंदू सब्यता के बारे में कौन सा कथन असत्त्त है, इनमें से कौन सा कथन असत्त्त है, तो लोग लोहे से परिचित थे, ये कथन असत्त्त हो जाएगा, सिंदू सब्यता में जो है, लोग लोहे से परिचित नहीं आपसन नमर इसका D जो है सही हो जाएगा अगला कुश्चन है सुची 1 को सुची 2 के साथ सुमेलित कीजिए तो इसका जो सही मिलान करेंगे तो आपसन नमर A इसका सही हो जाएगा A का 1 B का 2 C का 3 D का 4 सिंदु सब्यता की उतरी सिमा जो है यह मांडा जमू से जो है यह करता है सिंदु सब्यता की दक्षिनी सिमा जो यह दैमाबाद या महराष्टर में है सिंदु सब्यता की पूर्वी सिमा जो है यह आलमगीरपूर उत्तर परदिस में है और सिंदु सब्यत next हरपा कालिन अस्थल रूपर पंजाब या पंजाव किशनधी के किनारे इस्थित्ता किनारे तो यहां इस्थित्ता सतलज नदी के किनारे फ्रेंट्स option number b हो जाएगा इसका सही उसके बाद हरपा में एक उन्नत जल प्रबंधन प्रनाली का पता चलता है कहां तो ये धौलावी रामे option नमर A है सही next question है हरपा के मिटी के बरतनों पर समाना तक किस रंग का उप्योग हुआ था किस रंग का उप्योग हुआ था तो इस पे जो है लाल रंग का उप्योग हुआ था option नमर A दिया गया है सही है सिंदु सभ्यता नेमे लेकित में से किस युग में पढ़ता है सही आंसर इसका हो जाएगा option नमर D मोहन जोदरो है option नमर D इसका right आंसर हो जाएगा friends उसके बाद अगला प्रशन देख लेंगे प्रश्ण नमर 45 में दिया है सिंदुगाटी सभ्यता को खोज निकालने में जिन दो भारतिये का नाम जुरा है वे कौन है तो वे दो भारतिये जो है वे है दयाराम साहनी एवं राखाल दास बनेर जी औपसर नमर A इसका करेक्ट आंसर है चलिए नेक्स्ट कुश्चन देखे रंगपूर जहां हरपा की समाकालिन सभ्यता थी कहां है तो राइट आंसर इसका हो जाएगा देखे यह सवराश्र में है उप्सन नमर C होगा अगला प्रश्ण हरपा एवं मोहन जोदरों की पुरतात्विक खुदाई के प्रभारी कौन थे तो इसके प्रभारी थे सर जान मारसल ऑप्सन नमर B है इसका सही आसर निमन में से किस पसू की आकरीती जो मोहर पर मिली है जिससे ग्यात होता है कि सिंदु घाटी एवं मेसोपटामिया की सवेताओं के मद्य व्यापारिक संबंध थे तो वह थे बैल वह पसू कौन थे तो बैल थे ऑप्सन नमर C हो जाए इसका सही आनसर है निमनले खित में कौन मोहन जोदरो की सबसे बड़ी इमारत मानी जाती है तो ये विशाल अशनानागार मानी जाती है उपसन नमर जो ए दिया गया है इसका सही है नेक्स्ट कुशन देख लिजे हरपा कालीन लोगों ने नगरों में घरों के विन्यास के ले कौन सी पधती अपनाई थी तो वह पधती थी ग्रेड पधती ओपसन नमर सी है इसका सही और उसके बाद जो अगला प्रशन हो जाएगा प्रशन नमर तिरपन इसमें दिया गया है कि सूची बन को सूची टू के साथ सुमेलित किजी और सूचियों के नीचे दिये गए एक का दो है लोथल जो है ये क्या होजाया गोदी बारा बी का एक का ली बंगा जो है जुता हुआखेत ची अप्रसन नमर क्या होजाईगा इसका बिल्कुल सही आणसर और आगला प्रशन जो है इसको देखते चले निमनलेखित पशुओ में से किस एक का हरपा सभेता में पाई मुहरों और टेरा कोटा कलाकरतियों में निरूपन या अंकन नहीं हुआ था, तो वापसु था सेर, उप्सन नमर ए इसका सही आंसर है, नेक्ष्ट है हरप्पावासी किस धातु से परिचीत नहीं थे, हरप्पावासी तो वा धातु था लोहा, याद रखेगा, उप्स नमर सी, इसका बिलकुल सही है, और उसके बाद जो नेक्ष्ट कुश्चन है, कहरा है कि कपास का उत्पादन सरवर्थम सिंधु शेतर में हुआ, जिसे ग्रीक या यूनान की लोक किस नाम से पुकारा, तो इससे सिंधन के नाम से पुकारा, उप्सन नमर ए इसका सही आंसर करते थे, उत्तर जो है कूट में दे, तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा, वो अप्सन नमर एक, दो तीन, चांदी, टीन और सोना, तीनों का जो है, ये लोग क्या करते थे, आयात करते थे, तो अप्सन नमर जो ए दिया गया है, इसका बिलकुल सही हो जाएगा, और अ अफगानिस्तान इस्तित सिंदू सभयता से संबंधित अस्थल कौन सा है तो वह अस्थल हो जाएगा ए और भी दोनों यानि कि मुंडी गाक और सुर्तो गोई याद रखेगा आपसन नमर सी इस क्वेश्चन का सही आंसर है उसके बाद कौन कौन से नगर सिंदू सभयता के ब महन जोदरों से प्राप्त पसुपति सिव या आदे सिव मुहर में किन-किन जानवरों का अंकन हुआ है तो इनमें से सभी हो जाएगा देखिए व्यागर एवम हाथी गेंडा एवम भैसा और ही रन तो ऑप्सन नमर जुड़ी है इसका सही है और उसके बाद के राय की किस ह पाक आलिन अस्थल से तो याद रखेगा ये प्राप्त हुई है मोहन जोदरों से ऑप्सन नमर बी इसका सही है उसके बाद किस सिंदुक आलिन अस्थल से एक इट पर बिल्ली का पीछा करते हुए कुट्टे के पंजों के निशान मिले है तो ये मिले है चन होदरों से है तो ये मिला है लोथल से उपसन नमर सी है सही उसके बाद जो नेक्श्ट कुश्चन हो जाएगा दिया है इसमें कि स्वातन त्रियोत्र भारत में सबसे अधिक संखा में हरप्पा युगिन अस्थलों की खोज किस प्रांत में हुई है तो ये हुई है सबसे अधिक नेक्श्ट कुश्चन के राय की दिया है इसमें कथन और कारण ठीक है दोनों हरप्पा तथा महांजुद्रों अब विलुप्त हो गये हैं वे उत्खनन के दरान पर कट हुए थे तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो ऑप्सन नमर ए हो जाएगा ए और आर दोनों सही है तथा आर एका सही असपश्टी करन है तो अप्सन नमर ए इसका बिल्कुल सही हो जाएगा नेक्स्ट कुश्चन है सिंदुगाटी सब्यता के संदर में नेमलेकित गत्रों पर विचार कीजिए उपर युक्त में से कौन सा या कौन से कथन जो है इनमें से सही है तो सही कथन इसका उप्सन C एक और दो दो नो हो जाएगा यहा प्रमुक्त तहलोकिक सभ्यताती तथा उसमें धार मिक्तत्व यद्दपी उपास्थिती तथा वर्चस्व साली नहीं था और उसका अलमें भारत में कपास से वस्तर बनाये जाते थे तो उप्सन नमर C है इसका बिल्कु उप्सन C हो जाएगा A का तीन है मांडा जो है यह कहां है जमुकस्मीर बी का चार दैमाबाद जो है यह कहां महराश्र में उसके बाद C का एक काली बंगा जो है कहां पे राजस्थान और राखी गड़ी जो है यह कहां परता है कि छेत्र में इस्तित है यह तो यह हर्याना म इसका जो है क्या हो जाएगा option number C इसका बिल्कुल सही हो जाएगा और चलिए अगला प्रश्ण जो है इस प्रश्ण को देखते हैं इसमें है खरपा कालिन अस्थलों में अभी तक किस धातु की प्राप्ती नहीं हुई है तो लोहा की प्राप्ती नहीं हुए option number D है सही answer किस प किया था जे एच मैके ने option number A है सही और आएए फ्रेंट्स अब इस वीडियो का last question जो दिया गया इसको देख लिजे निम्नलेखित हरप्यास्थलों में कौन मनका निर्मान का एक विस्ष्ट के अंदर था तो वा था लोथल गुजरात option number जो A दिया गया है इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा तो फ्रांस इस तरह से लिजेंट पॉब्लिकेशन जो न्यू एमसी क्यूज का जो बुक लांस किया है 2024 एडिशन का इसमें से हम लोग हिष्ट्री सब्जेक्ट से आज सिंदु गाटी का जो सब्यता टॉपिक था उसके टूटल जो 76 MCQ दिया है उसको सही कर पाए ठीक है फ्रेट्स ऐसे वीडियो के लिए हमारे चैनल से जूरे रहे हैं नेक्स्ट वीडियो में दोबारा फिर से मिलते हैं तब तक के लिए जैहिंद